मैं देखा जाए तो दिया है कि a man roads a boat a certain distance downstream in 9 hours मतलब 9 घंटे में वो एक कोई दूरी पे टै करता होगा सेम दूरी को downstream में किया था वो सेम दूरी को अगर उसने upstream में cover किया तो उसको 18 hours लग जाएगा ध्या रखना यहाँ पर दूरी same है तो हमें बताना है कि how many hours it will take for him to row 3 5th of the same distance in still water तो बताना है कि original distance का 3 5th उसने सांत जल में अगर टै किया न तो उसे कितना time लगेगा तो देखिए distance जो है न एक क्या होगा V minus U T1 equal to V plus U T2 होगा मतलब की यह जो boat का speed minus यह क्या होगया आपका धारा का speed by V plus U equal to T2 by T1 हो जाएगा अभी बताया अगेंस्ट में कितना time लगा था 18 hours और 7 में लगा था 9 hours यह आपका कितना हो जाएगा 9 by 18 मतलब क्यों होगया 1 by 2 तो V minus U by V plus U का value 1 by 2 जो है इसको हम 2 by 4 भी तो लिख सकते हैं चलेगा तो अगर V plus U का value 4 है तो V minus U का value कितना होगया 2 तो V का value कितना होजाएगा 3 and U का value होगया कितना आपका 1 अभी अभी रिकाल लेते हैं कि आपना distance तो distance कितना होजाएगा अगर ध्यान से देखे तो V plus U तो 4 है और time कितना ले रहा था 9 hours 7 में जाने में तो 4 इन 9 होगया 36 km और कुछ के वगया 36 unit अभी तो new time होजाएगा है ना उसमे distance है 36 बा 3 by 5 और 3 के speed से जाएगा अगर देखा जाएगा 3 के speed से जाएगा अगर 3 के speed से गया तो अपना काम हो जाएगा 36 by 5 तो आंसर होगे 7.2 तो सही time जो time लिया है इसने इसने distance को travel करने में तो लिया है 7.2 अगर आप पर लोजिक समझ में आया है solution समझ में आया है तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरू सब्सक्राइब कर ले हाँ इस question को आप और भी सॉट में कर सकते हैं हमने अधरा detail में से लिए बता है कि ताकि अगर तुरा वोज भी आपका confusor है तो confusion दूर हो जाए अधरवाज इस question को solve करने maximum 10 to 15 से लग लगेगा तो ठीक है फिर में जाए अगले video में एक नए question के साथ